Hello everyone, मिरा नाम है शशांक और आप देख रहे हैं खोज डील आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टू टन विंडो एर कंडीशनर्स के बारे में मैं आपको कुछ important features बताऊंगा जो आपको ध्यान में रखने चाहिए और ये जितने भी models में आपको दिखाऊंगा इन सबके latest price आपको दिखाऊंगा प्लस एक card के उपर offer भी चल रहा है अगर आपके पास वो credit card है तो आपको extra discount भी मिलेगा ये सारी details मैं आपको इस video में दूँगा अगर आपको किसी और brand के air conditioners के बारे में जानना है तो मैंने काफी सारे brands के उपर video अल्रेडी बनाई है जैसे कि LG, Samsung, Panasonic, IFB, Voltas अगर आपको इन में से किसी भी brand की specific video देखनी है air conditioners के उपर तो उपर i button पर click करके आप वो video देख सकते हैं तो चलिए बिना time waste के शुरू करते हैं हमारी इस list में जो सबसे पहला model हमने रखा है वो एक नहीं 2 model है blue star brand की तरफ से window AC है ये दोनों ही 2 ton के और इन दोनों के बीच में difference क्या है सबसे पहले आप इनका model number देखें दोनों का model number अलग है उसके बाद दोनों 2 ton के है star rating अगर मैं energy rating की बात करूँ तो एक 2 star energy rating के साथ है और दूसरा 3 star energy rating के साथ है बस यही इनका एक major difference है बाकी सारे features same है copper coiling के साथ दोनों मिलते हैं fixed speed AC है inverter AC नहीं है क्योंकि inverter technology आपको split air conditioners में मिलती है warranty की अगर बात करूँ तो एक साल की warranty आपको product पर मिलेगी एक साल की condenser पर और 5 साल की compressor पर इसके उपर अगर आप extended warranty लेना चाहते हैं तो एक साल की extended warranty आपको मिल सकती है rupees 1199 extra pay करने पर प्राइस के अगर बात करूँ तो जो टू स्टार एनरजी रेटिंग वाला model है उसका जो प्राइस है वह है 34,990 वहीं जो ट्री स्टार एनरजी रेटिंग वाला model है उसका जो प्राइस है वह है 35,300 तो आप देख सकते हैं ये लगबग 400 रुपे का जो difference है ये सिर्फ इनकी energy rating की वज़े से एक 2 star energy rating वाला और एक 3 star energy rating वाला अब इस energy rating से फर्क कितना पड़ता है तो आप ये समझिए जो 2 star energy rating वाला है वो थोड़ी जादा electricity consume करता है annual electricity consumption के अगर मैं बात करूँ तो ये 1631.82 यानि की 1631.81 यूनिट पूरे साल में generate करता है वही पर जो 3 star energy rating वाला model है वो 1610 यूनिट पूरे साल में generate करता है तो आप ये देख सकते हैं लगबग 20 से 21 यूनिट का जो ये difference आ रहा है यही वो difference है जिसकी वज़े से इनकी star rating और इनक VOLTAS का 2 ton window AC है ये 2 star energy rating के साथ आपको मिलता है normal AC है inverter AC नहीं है inverter technology आपको सिर्फ split air conditioners में मिलती है copper coiling का इसमें use हुआ है warranty के अगर बात करूँ तो जो अभी मैंने आपको blue star के brands दिखाये थे उनके मुकाबले इसकी warranty थोड़ी सही है एक साल की आपको product पर मिलेगी 5 साल की condenser और 5 साल की compressor पर जो अभी blue star वाले models आपने देखे थे उनके condenser पर भी एक साल की थी लेकिन इनके condenser पर आपको 5 साल की warranty मिल दी है इसके उपर extended warranty का amount से मैं 1199 एक साल की extended warranty ले सकते हैं अगर मैं इसके price की बात करूँ तो इसका जो price है वो है 33,490 ये अभी का price है जब मैं ये video बना रहा हूँ इसके उपर installation cost भी अलग से आपको देनी पड़ेगी अगर आप install करवाना चाहते हैं तो वो है rupees 1000 ये extra amount जो आपको pay करना पड़ेगा अब खास बात आपको बताता हूँ जब मैं ये video बना रहा था तब ये जितने भी models में आपको दिखा रहा हूँ इनका ये product खरीदना चाहते हैं तो आपको 10% का instant discount मिल रहा था और ये offer तब था जब मैं ये video बना रहा हूँ हो सकता है जब आप देखने जाएंगे तब ये offer चेंज हो चुका होगा किसी दूसरे credit card पर मिल रहा होगा या फिर बंद हो चुका होगा तो इन सारे models का link मैं video के description में डाल दूँगा जब भी आप ये video देख रहे हैं आप उस link पर click करके एक बार Amazon पर जाईए visit कीजिए वहाँ पर check कीजिए इन सारे models का latest price कितना चल रहा है price भी time to time change होता रहता है तो जाके check कीजिए latest price कितना चल रहा है और किसी card के ओपर कोई specific offer चल रहा है के नहीं अगर ऐसा है तो आपको काफी कम price में ये सारे models मिल सकते हैं हमारी आज की इस list में last model है Hitachi brand की तरफ से अब आप लोग कह रहे होंगे के जादा models तो मैंने दिखाए नहीं total 4 ही models दिखाए हैं तो ये सारे वो models हैं जो Amazon पर available हैं और मैं आपको best models दिखाना चाहता था इसलिए मैंने कुछ limited models सी select करें तो ये 2 टन का window AC है Hitachi brand की तरफ से 2 star energy rating के साथ ही मिलता है ये भी आपको copper coiling इसमा आपको मिलेगी fixed speed AC है warranty same है एक साल की product पर और 5 साल की compressor पर extended warranty का amount भी save है 1199 रुपीज installation की अगर मैं बात करूं तो Hitachi brand के इस air conditioner की installation आपको 700 रुपीज में पड़ेगी तो आपने में था, Voltas का 1000 रुपे में था, Hitachi brand का 700 रुपीज installation amount है और ये standard installation amount होता है standard installation में वो basic drilling जितनी requirement है उतनी करके वो AC unit को आपके घर पर install कर देंगे अगर आपको extra drilling करवानी है कुछ extra wire आपको चाहिए तो उसका amount extra लगता है वरना 700 ये standard installation amount है price की अगर मैं बात करूं तो अभी त तो ये current price है इसके ओपर कोई card offer चल रहा है तो extra discount भी आपको मिल सकता है तो वीडियो के description में आपको सारे models के link मिल जाएंगे एक बार जाएए जाके check कीजिए आप अपने घर के आसपास भी दुकाने पोर जाएए और वहाँ पर जाके भी आप पता कर सकते हैं कि कौन से बढ products खरीदते हैं और अपने review वहाँ पर छोड़ते हैं ऐसी sites पर जहां से वह खरीदते हैं कि कैसा ये product निकला उनका experience कैसा रहा तो जाके वह भी check कीजिए बाकि आपके वीडियो पसंद आई है तो इसको like कीजिए share कीजिए अपने friends और family members के साथ और अगर आपको ऐसी वीडि हुआ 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 है